दियेलेड प्रथमवर्ष विशय भाषा संग्यान और समाज सत्रियकारी आपको करना है दस-दस के समुह में आपको सत्रियकारी दिया गया है जो इस प्रकार है सुनेंगे आप रोल नंबर एक से दस तक के विद्यार्थियों को दो टोपिक दिये गये है पहला है देवनागरी लिपी का महत्व एवं विशेष्टाएं दूसरा है भाषा और अस्मिता में संबंध इसी क्रम में रोल नंबर ग्यारा से बीस तक के विद्यार्थियों को भी दो टोपिक करने है जिसमें पहला है भाषा सीखने में वस्तू चित्र एवं प्रतीकों का उप्योग दूसरा है शिक्षण में मात्र भाषा की क्या उप्योग गीता है नेक्स्ट है रोल नंबर 21 से 30 तक इनमें भी दो टोपिक करने हैं पहला है शब्दों का वर्गी करण और दूसरा है शब्दों की विशेष्टाएं आगे 31 से लेकर 40 तक के विद्यार्थियों को पहला टोपिक करना है पद, पदक्रम एवं पदबंध दूसरा है वाग की लेखन के क्या गुण होते हैं और अंत में रोल नंबर 41 से 50 तक के विद्यार्थियों को पहला टोपिक करना है मौखिक भाषा शिक्षण के आधार और दूसरा है आपका बहु भाषिता और समाज धन्यवाद